Hello student, welcome back to GDC. NIPER JEE 2024 का ADMIT CARD आप लोगों का रिलीज हो ही चुका है और ADMIT CARD कैसे डाउनलोड करना है और जिन्होंने दोनों पेपर के लिए फॉर्म फिलअप किए थे, चाहे एक आपका M pharma, M S pharma, M B A वाला था और दूसरा आपका M tech in medical devices, M tech in medicinal chemistry और एम टेक इन बायोटेक्नोलॉजी। तो सर क्या दोनों के लिए अलग अलग ADMIT CARD निकालना होगा और दोनों का सेंटर कहाँ कहाँ रहेगा, उन सभी चीज़ों के बारे में ADMIT CARD निकाल करके आपको दिखाएंगे, समझाएंगे कि दोनों पेपर अगर आपने भरा है या सिंगल भरा है तो कैसे डाउनलोड करना है। लास्ट तक बने रहिएगा, सारी चीजें आपको समझ में आ जाएगी। सिंपल वही NIPER गुवाहाटी के OFFICIAL SITE पे आ जाओगे, ऐसा इंटरफेस होगा। NIPER JEE वाले सेक्शन में आपको चले जाना है। जब यहाँ पे जाओगे ना तो सिंपली आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो, एक यहाँ पे भी लिंक है, यहाँ पे भी लिखा गया है candidate appearing for more than one examination need download separate hall ticket for each examination. जी हाँ, अगर आपने एम एस एम फॉर्म एक में भरा है तो आपका एक ही ADMIT CARD है, जाहिर सी बात है। लेकिन अगर आपने मेडिकल डिवाइसेस वाला, एमटेक वाला भर दिया है, यानी दो एग्जाम दे रहे हो तो दो हॉल टिकट यानी कि दो आपका ADMIT CARD भी रिलीज होगा, ये चीज आपको पता है। तो दोनों ADMIT CARD आपको यहाँ पे डाउनलोड करना होगा, सेपरेट होगा। जी हाँ, कैसे होगा चलिए हम यहाँ पे बता सकते हैं। सिंपली यही रजिस्ट्रेशन वाले लिंक पे आ जाएंगे, रजिस्ट्रेशन पे आएंगे तो NIPER JEE ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, फिर यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे क्या है, डाउनलोड योर हॉल टिकट। अब यहाँ पे अलग अलग नोटिस है, payment status, download your hall ticket. जब ऐसे करोगे तो आपका क्या क्या डालना भैया, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, आपके पीडीएफ में मिल जाएगा। पेमेंट रेफरेंस आईडी नंबर डालना है, आपका मोबाइल नंबर और आपका डेट ऑफ बर्थ। अब चलिए यहाँ पे हमने एक स्टूडेंट का ही डाल रखा है और यहाँ पे सिंपली हम जब गेट हॉल टिकट डालने के बाद गेट हॉल टिकट करोगे ना तो ये बच्चा देखो दो एग्जाम में, दो एग्जाम में दोनों का भरा था। अगर आप सिम, सिंपल एक एग्जाम के लिए भरे हो तो गेट हॉल टिकट यहाँ पे करोगे तो तुरंत आपका ADMIT CARD रिलीज हो जाएगा। लेकिन जिन्होंने दोनों पेपर के लिए भरा है उनका यहाँ पे देख सकते हो, इन्होंने क्या है M S M pharm M B A session one के लिए भरा है और सेशन टू के लिए भरा है। एक एक करके डाउनलोड करेंगे। सेशन वन का इनका डाउनलोड पहले यहाँ पे क्लिक कर लोगे और गेट हॉल टिकट करोगे तो इनका हॉल टिकट डाउनलोड हो जाएगा। इसी तरीके से सेशन टू का भी अलग से करना होगा। चलो इनका डाउनलोड हो रहा है तब तक दिखा देते हैं। तो दोनों का आपका यहाँ पे अलग अलग होगा। सिंपली यहाँ पे देख सकते हो ये हमारे स्टूडेंट है। सिंपली यहाँ पे देख सकते हो ये जो हॉल टिकट है इनका सेशन वन के एग्जाम के लिए, सेंटर इनका जो महाराष्ट्र में है और सेम इसी कोड पे दूसरा वाला भी जाएगा, इसी कोड पे दूसरा वाला। सेशन वन का कितने बजे से है आपको पता है, नौ बजे से ग्यारह बजे तक टाइम ऑफ एग्जामिनेशन है। पूरा जनरल इंस्ट्रक्शन इसमें से पढ़ लेना, एक पेज में कलर पेज में ही कोशिश करना निकलवा लेना आप लोग ADMIT CARD. क्या बजे पहुंचना है, साढ़े आठ तक एंट्री क्लोज हो जाएगी, उससे पहले आपको पहुंच जाना है। क्या फोटो आइडेंटिटी कार्ड है, क्या क्या लेना है, मास्क वगैरह से रिलेटेड हर एक चीज यहाँ पे पढ़ लेना है अच्छे से, तब जाके आपको सिंपली एग्जाम में बैठना है। ठीक है, तो ये हो गया सेशन वन का इनका। ठीक है, अब सेशन टू की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं इन्हीं में जाओगे ना तो गेट हॉल टिकट फिर से कर दिया हमने और सेशन टू का भी यहाँ पे करेंगे। ठीक है, यू आर अप्लाइड फॉर। अब सेशन टू का, सेशन टू का जैसे ही सेशन हमने गेट हॉल टिकट किया तो उनका सेशन टू भी वही सेम सेंटर पे रहेगा और सेम सेंटर पे ही आपका जो 9 से 11 ये हो गया, उसके बाद जो गैप बचा उसमें गैप में आप पढ़ाई कर लो या रेस्ट कर लो, खा पी लो, उसके बाद आपका सिंपली सेशन टू वाला आ जाएगा, है ना। तो ये दोनों का दोनों हॉल टिकट यहाँ पे देखो, इनका सेशन टू वाला भी, ये इसमें क्या है, इसमें सेशन टू है जिसमें आपका एमटेक प्रोग्राम वाला है, ठीक है। कितने बजे से ये पेपर है आपका, साढ़े बारह से ढाई तक पेपर है। इनका वही छियासी जीरो आठ सेम कोड पे गया है सेशन टू। इनमें भी कब एंट्री क्लोज होगी, बारह बजे तक क्लोज हो जाएगी, इसका ध्यान देना है। और पूरा जो भी आपका कह सकते हो इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्शन की अगर हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि क्या क्या सर आपको ध्यान देना है, तो एक बार जनरल इंस्ट्रक्शन की बात कर लें तो देख लो क्या क्या आपको सिंपली बात करते हैं कि भैया आधे घंटे पहले ही, आधे डेढ़ घंटे पहले ही आपको पहुंच जाना है। साढ़े बारह से ही स्टार्ट होगा तो बारह बजे तक एंट्री क्लोज हो जाएगी, आपको किसी भी हाल में पहुंच जाना है। GPAT में भी बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनका एंट्री नहीं मिल पाई थी, तो उनके लिए दुख है, और आप कोशिश करना कि नाइपर में बहुत समय से पहुंच जाओ, ठीक है। तो आपका अगर बात करते हैं एनी अथराइज फोटो आईडी, आपका चाहे वो पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, पासपोर्ट हो, आधार हो, वहां पे लेना है, जिसपे फोटोग्राफ हो वो आईडी लेकर के जाना है सिंपली आपका। और ये हाल टिकट निकलवा ही लोगे आप, है ना, वो हो जाएगा। और साथ ही साथ आपका जो कोई भी ऐसी चीज जो फोटो आइडेंटिटी वाला है वो ले लेना है। और क्या क्या है आपका कह सकते हो वैलिड फोटो आईडी हो ही गया, और कोई भी आपका कह सकते हो अपना मास्क, अपना ग्लव्स, ये सारी चीज़ें, सैनिटाइजर वगैरह लेके ही जानी है। कोई एक्सटर्नल टेक्सचुअल मटेरियल नहीं ले जाना है, कोई भी ऐसे नकल वकल वाली चीज़ नहीं लेके जानी है, ये तो पता ही है। बस यही छोटा सा सिंपल सा ये इंस्ट्रक्शन है, इसको ध्यान से पढ़ लेना आप लोग। फिर भी कोई डाउट लगे तो आपको यहाँ पे हॉल टिकट निकलवाने में कोई डाउट लगे कि कैसे निकालना है, ये चीज़ तैयार रखना। और दोनों पेपर के लिए अलग-अलग हॉल टिकट निकलेगा। क्लियर है? उम्मीद होगी आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो। भैया जो जो आप लोग नहीं निकाल पा रहे थे ADMIT CARD, उन तक ये वीडियो भेज देना। और अगर आपका भी दो एग्जाम है तो दोनों के लिए अलग-अलग हॉल टिकट प्रिंट करवा के सारी चीज़ें यहाँ पे रेडी रखिएगा। क्लियर है? उम्मीद होगी जानकारी आपको समझ में आई होगी। इसी तरीके से ढेर सारे हेल्पफुल वीडियोस के लिए आप चैनल को विजिट करते रहिएगा। चैनल पे ढेर सारे कंटेंट आपको मिलते रहेंगे जो कि आपके आने वाले नाइपर एग्जाम के लिए बेहतरीन होंगे, क्योंकि GPAT अच्छा हुआ है तो नाइपर भी अच्छा करना है। क्लियर है? Thank you so much, all the very best, have a good day.